हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल Engineering Munda में। आज हम बात करने जा रहे हैं raw mutton and chicken meat shop business model, जो आपके गली मोहल्ले में, आपके स्ट्रीट वगैरह में या आपके नॉर्मल लोकल बाज़ार में जो चिकन मटन की शॉप खुली होती है, उसका Business Model क्या है, कितना कमाते हैं, कितना खर्चा है, कितना प्रॉफिट मार्जिन है, कितना लगा के आप कितना कमा सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं आपके, आपकी location की और बिज़नेस नेम की, कि किस जगह आपकी location है और आपका बिज़नेस नेम क्या है। सबसे पहले आपको आपके बिज़नेस का नाम रखना है और उसके साथ में आपको location की कौन सी जगह खोलना है आपको आपका बिज़नेस। शॉप जो है ऐसी जगह खुलेगी जहाँ पे आसपास नियर बाय पूरी मार्केट होनी चाहिए, लोगों का आवागमन होना चाहिए। और इसके लिए आपको कोई बहुत बड़ी शॉप नहीं चाहिए, आपको छोटी शॉप चलेगी दस बाई बारह की, दस बाई चौदह की। उसके बाद हम बात करते हैं टाइप ऑफ मीट। आप किस टाइप का मीट बेचना चाहेंगे? आप खाली चिकन बेचेंगे या रेड मीट भी बेचेंगे, पोल्ट्री वगैरह का सामान भी बेचेंगे, पॉर्क वगैरह, सी फूड बेचेंगे। रेड मीट के अंदर आपका बीफ आ जाता है, गॉट आ जाती है, लैम्ब आ जाता है। पोल्ट्री के अंदर चिकन और टर्की आ जाता है। पॉर्क वगैरह के अंदर पिक्का मीट, बेकन वगैरह आ जाता है। सी फूड के अंदर फिश आ गई, लैम्स्टर आ गए, ये सब कुछ आ जाता है। अलग अलग डिफरेंट टाइप ऑफ मीट होते हैं। Meat Shop खोलने के लिए आपको कौन कौन से सर्टिफिकेट की ज़रूरत है? Meat Shop खोलने के लिए आपको Gst लाइसेंस की और Food license की ज़रूरत है। Gst सर्टिफिकेट के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में आप डायरेक्ट भर सकते हैं। Food license के लिए भी लिंक डिस्क्रिप्शन में आप डायरेक्ट भर सकते हैं। एजेंट को कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। एजेंट से भरवाते हैं तो कम से कम वो एक एक चीज़ के दो हज़ार रुपये पर Gst और दो हज़ार रुपये लाइसेंस के लिए ले जाएगा, चार हज़ार रुपये। और आप इसे खुद भरते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में सौ रुपये लगेंगे। आपको जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर होंगे, आपकी फ़ोटोग्राफ, इलेक्ट्रिसिटी बिल और शॉप का जिस शॉप, जो शॉप आप ले रहे हैं उसका rent agreement, that's it. Food licence के लिए भी सेम लगेगा, Gst के लिए भी सेम लगेगा। देन हम बात कर लेते हैं प्लेस फॉर शॉप। आपको शॉप जो है हार्डली दस हज़ार से लेके बारह हज़ार या पंद्रह हज़ार मैक्सिमम शॉप लेनी है, जिसका rent पंद्रह हज़ार हो, उससे ऊपर कोई शॉप नहीं लेनी है। तीन महीने का किराया होगा आपका पैंतालीस हज़ार रुपये, दो महीने की सिक्योरिटी होगी तीस हज़ार रुपये और शॉप का ब्रोकरेज हो गया साढ़े सात हज़ार रुपये। अगर आपको इससे कम की शॉप मिलती है तो आप वो भी ले सकते हैं। हम लोगों ने मैक्सिमम पंद्रह हज़ार रुपये की शॉप ली है, जिसकी हमारी सब कॉस्ट निकली है eighty two thousand five hundred. Electricity bill तीन महीने का हमने बिल कैलकुलेट किया है, जो अप्रॉक्सीमेटली नौ हज़ार रुपये है तीन महीने का। पर महीने के एवरेज से हमने कैलकुलेट किया है कि तीन हज़ार रुपये के हिसाब से।
इक्विपमेंट हमें क्या क्या चाहिए होंगे? एक डिस्प्ले काउंटर चाहिए होगा मीट वगैरह रखने के लिए, मटन रखने के लिए, चिकन रखने के लिए, आपके बेकन वगैरह होते हैं वो रखने के लिए, सीख वगैरह रखने के लिए, पॉक रखने के लिए। उसके बाद में ग्राइंडर चाहिए होगा, मीट ग्राइंडर चाहिए होगा जो कीमा वगैरह बनाते हैं उसके लिए। मीट स्लाई स्लाइजर चाहिए होगा सलामी वगैरह के लिए, नाइफ वगैरह चाहिए होंगे, वुडन का चॉपिंग बोर्ड चाहिए होगा, लकड़ी वाला मोटे वाला, स्टेनलेस स्टील की जाली वगैरह चाहिए होगी, जो चिकन आता है, जो जिंदा मुर्गियाँ आती हैं उनको रखने के लिए, उनके लिए जाल चाहिए होता है लोहे का, तो उसके लिए हमें जाल चाहिए होगा। उसके बाद में स्टील की टेबल चाहिए होगी चिकन वगैरह काटने के लिए, मटन वगैरह काटने के लिए, सीक्स वगैरह काटने के लिए, उसके छोटे छोटे पीसेस करने के लिए। फ्लैक्स बोर्ड की कॉस्टिंग आएगी आपकी दस हज़ार रुपये के अराउंड। जो टोटल इसके अंदर कॉस्ट आएगी, हमने मैक्सिमम कॉस्ट इसकी कैलकुलेट करी है कि मैक्सिमम कॉस्ट हमारी कितनी आ रही है। आपका जो डिस्प्ले फ्रिज है पैंतीस हज़ार रुपये का ओल्ड बड़े आराम से आ जाएगा। मीट ग्रे-, मीट ग्राइंडर जो है सात हज़ार रुपये का बड़े आराम से आ जाएगा। मीट स्लाइज़र तेरह हज़ार रुपये मैक्सिमम लिया, ये छः सात हज़ार रुपये का भी आ जाता है। किचन नाइफ तीन हज़ार रुपये हमने लिए, ये हज़ार दो हज़ार रुपये के आ जाएंगे। चॉपिंग बोर्ड आपको बढ़िया चाहिए होगा क्योंकि मोटा चॉपिंग बोर्ड चाहिए होगा चिकन वगैरह मटन वगैरह काटने के लिए, तो हमने पंद्रह सौ रुपये लिए हैं। जाली के तीन हज़ार रुपये हमने लिए हैं। स्टेनलेस स्टील टेबल के बारह हज़ार रुपये लिए। अगर आप पुराना लेते हैं तो छः हज़ार रुपये के अराउंड आ जाएगा। फ्लैक्स बोर्ड दस हज़ार रुपये से लेके बारह हज़ार रुपये तक आता है। दस हज़ार रुपये में नॉर्मल बोर्ड आ जाता है। हमने equipment cost लिए eighty four thousand five hundred. Material के कॉस्ट, जो आपको इसके अंदर मटेरियल डालना है शॉप रन करने के लिए क्या क्या डालना है। चिकन डालना है बीस पीसीस पहली बारी, तो एक सौ सत्रह रुपये आपका चिकन की कॉस्ट चल रही है जो बल्क में आता है। तो एक सौ सत्रह रुपये के हिसाब से जिंदा मुर्गा आपका एक सौ सत्रह रुपये किलो के हिसाब से आएगा। तो हमने बीस पीसीस लिए हैं तो तेईस सौ चालीस रुपये का आपका मुर्गा आ जाएगा। बारह से पंद्रह किलो का आपको एक बकरा मिल जाएगा पाँच हज़ार रुपये का, जो तीन सौ रुपये किलो अप्रोक्सीमेटली पड़ा। बेकन दो किलो बेकन आपका आता है दो हज़ार रुपये के अराउंड, हज़ार रुपये किलो बेकन है और जब वो शॉप पे बिकता है तो पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये किलो बिकता है। यहाँ आप दो किलो ले रहे हो दो हज़ार रुपये का। चिकन मटन सी चिकन मटन सीख आपकी आएगी। चिकन मटन सीट आपको एक सौ चालीस रुपये से लेके दो सौ रुपये तक मिल जाती है एक किलो के हिसाब से, और बिकती है शॉप पे ढाई सौ रुपये की आधा किलो। और चिकन मटन सीख जो होती है कम से कम चार से पाँच महीने आराम से चल जाती है। सॉसेज वगैरह, चिकन के सॉसेज आएंगे, मटन के सॉसेज आएंगे, पॉर्क के सॉसेज आएंगे, ये दो सौ रुपये किलो के हिसाब से आते हैं आराम से और अच्छे बिकते हैं। इसमें छः सौ रुपये के अराउंड ये आएगा। तीन किलो माल तो आपका बारह से पंद्रह सौ रुपये, दो हज़ार रुपये तक भी दे जाएगा।
हैम्स और सलामी, ये डिफरेंट टाइप्स की हैम्स आती हैं, सलामी आती है। हैम पॉर्क की होती है, पॉर्क और चिकन की मिक्स होती है। सलामी फ्लेवर सलामी आती है, नॉर्मल स्पाइसी सलामी आती है, नॉर्मल सलामी आती है। तो ये हमने तीन हज़ार रुपये के अराउंड तीन हज़ार रुपये का माल लिया है। स्पाइसेस भी हम रखेंगे, सॉस भी रखते हैं। जैसे आपने ग्रीन चिक चॉप देखा होगा, सरदार जी हब देखा होगा और Chicken shop देखेंगे तो उसमें मसाले वगैरह रख रखे होते हैं, वीबा की या क्रीमिका की सॉसेज वगैरह रख रखी होती हैं। तो इसके हमने छः हज़ार रुपये लगाए हैं स्टार्टिंग में। जब आपकी शॉप चलने लग जाती है तो आप इससे बीस हज़ार का माल भी भर सकते हैं, चालीस हज़ार का भी भर सकते हैं, आपके डिपेंड है। रॉ कच्चे अंडे दो हज़ार रुपये हमने लिए हैं। दो हज़ार रुपये की हम एक ट्रे ले रहे हैं, दो हज़ार रुपये की ट्रे ले रहे हैं, उसमें पंद्रह से बीस ट्रे हमारी आ जानी चाहिए होलसेल रेट में। अब हमने जितने भी हमने अभी तक कैलकुलेट किया उन सब की total cost निकाल के one lakh ninety eight thousand one twenty rupees हमारी total cost निकल निकल रही है मटेरियल की, इक्विपमेंट की और लाइसेंस वगैरह की और शॉप के rent की। और इसके अंदर स्टाफ की सैलरी एक बंदा आपको चाहिए होगा, दस हज़ार रुपये का बंदा आएगा, तीन महीने की सैलरी भी इसके अंदर कैलकुलेट कर लीजिए। तो टोटल आपका जो कॉस्ट लग रही है दो लाख तीस हज़ार रुपये के अराउंड लग रही है आपकी। इसके अंदर आप दस हज़ार रुपये और जोड़ लीजिए, जो हम वेटिंग मशीन होती है वो वेट मशीन हमने इसके अंदर कैलकुलेट नहीं करी है, तो उस वेट मशीन के दो हज़ार दस से बारह हज़ार रुपये और जोड़ लीजिए। तो आप ये समझ के लिए अप्रॉक्सीमेटली ढाई लाख रुपये के अंदर आपका Business Model तैयार हो रहा है चिकन मटन का।
अब इसमें मंथली इनकम क्या है? चिकन आपका एक सौ नब्बे रुपये से दो सौ तीस रुपये तक बिकता है, तो अप्रॉक्सीमेटली आप दिन के दस किलो मुर्गा आराम से बेच लेंगे। तो एक मुर्गे के अंदर आपको साठ रुपये प्रॉफिट हो रहा है, तो अप्रॉक्सीमेटली दस आप बेच रहे हैं, छः सौ रुपये आपको मुर्गे के अंदर आराम से प्रॉफिट हो जाएगा। उसके बाद में हम बात करते हैं मटन की। मटन सात सौ रुपये किलो मार्केट में एट प्रेजेंट टाइम रेट चल रहा है। जब आप वीडियो देख रहे हैं या उसके आप वीडियो लेट देख रहे हैं तो आठ सौ साढ़े आठ सौ भी हो सकता है, तो वो रेट जो है ऊपर नीचे वैल्यू वेरिएबल है। जो अप्रॉक्सीमेटली पाँच किलो जो मटन आप दिन का बेच लेंगे और पाँच किलो मटन के अंदर आपको दो सौ बीस रुपये के अराउंड प्रॉफिट हो जाएगा आराम से। ग्यारह सौ रुपये के अराउंड आपको मटन के अंदर प्रॉफिट हो जाएगा स्टार्टिंग में। फिर हम बात करते हैं एग की ट्रे। एक सौ नब्बे रुपये की एग की ट्रे है, दस रुपये पर ट्रे के अंदर प्रॉफिट, दस से पंद्रह रुपये के एक ट्रे के अंदर प्रॉफिट होता है। दस ट्रे आप दिन की बेचते हैं, डेढ़ सौ रुपये आपको प्रॉफिट हो जाएगा। चिकन मटन की सीख, इसके अंदर आपको ढाई सौ रुपये पर टू के जी पर के जी पे आपको प्रॉफिट हो जाएगा। तो दो किलो अगर आप स्टार्टिंग में बेचते हैं दिन के पाँच सौ रुपये आपको बड़े आराम से बच जाएंगे। उसके बाद में अप्रॉक्सीमेटली बाकी सामान आपने सॉसेजेस रखी थी, बेकन रखा था, वीबा की क्रीमी क्रीम वगैरह रखी थी, उसमें हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा।
एक दिन की आपकी इनकम निकलती है मटन, चिकन, सॉसेज, बेकन, सीख वगैरह को बेच के पैंतीस सौ पचास रुपये। इसके अंदर माल इंक्लूड नहीं है, ये पैंतीस सौ पचास रुपये आपका प्रॉफिट है। एक दिन का प्रॉफिट आपको हो रहा है मंथ में छत्तीस दिन होते हैं, लेकिन हमने छब्बीस कैलकुलेट करें क्योंकि मंगलवार को मोस्ट प्रोबेबली सभी जगह सेल्स नहीं होती है या सब लोग शॉप्स बंद रखते हैं। तो एट्टी सेवन थाउजेंड के अराउंड आपका मंथली इनकम हो रही है, जिसमें पंद्रह हज़ार रुपये आप रेंट निकाल दीजिए और दस हज़ार रुपये लड़के की सैलरी निकाल दीजिए। सिक्सटी टू थाउजेंड स्टार्टिंग में आपको हो रही है एक से दो महीने के अंदर। धीरे धीरे आपकी लोकेशन मार्केट एरिया में तो सेल और बढ़ती जाएगी और जितना कस्टमर कम लेके जाएगा, जैसे कस्टमर ने ढाई सौ ग्राम या पाँच सौ ग्राम लिया तो उतना आपको प्रॉफिट ज़्यादा होगा, क्योंकि कम चीज़ ज़्यादा महंगी बिकती है। बाकी आप होटल वालों से, रेस्टोरेंट्स वालों से खुद ही कांटेक्ट कर सकते हैं कि आप आपको अपने किसी को लेग पीस चाहिए है, किसी को खाली सीना चाहिए है, किसी को मटन रेगुलर बेसिस पे चाहिए, तो वहाँ से आपकी इनकम और जनरेट हो सकती है एक्स्ट्रा। बाकी आप ऑनलाइन ऑर्डर भी कस्टमर से लीजिए, कस्टमर का नंबर लीजिए, ऑनलाइन ऑर्डर लीजिए, एक डिलीवरी बॉय के ज़रिए उनके घर में डिलीवरी करवाइए, क्योंकि मोस्ट प्रॉब्ली आज के टाइम में कस्टमर जो है शॉप पे आना पसंद नहीं करते, लेडीज़ वगैरह शॉप पे आना पसंद नहीं करते, उन्हें खड़े रहना पसंद नहीं है, तो वो फ़ोन पे ऑर्डर दे देंगे और आप फ़ोन पे क्या कहते हैं उसको घर पहुँचवा सकते हैं ऑनलाइन ऑर्डर के थ्रू। व्हाट्सएप के अंदर एक फ़ीचर है WhatsApp business business WhatsApp business के अंदर आप अपने मटेरियल वगैरह, मटेरियल की क्या कॉस्ट है, चिकन की क्या कॉस्ट है, मटन की क्या कॉस्ट है, प्रोडक्ट डिटेल के अंदर हर चीज़ अपडेट कर सकते हैं। कस्टमर आपका प्रोडक्ट लिस्ट देख वहीं से देखेगा और आपके व्हाट्सएप पे डायरेक्ट आपको ऑर्डर दे देगा। विद इन दस से पंद्रह किलोमीटर आप ऑर्डर डिलीवर कर सकते हैं। और आप चाहें तो स्विगी या ज़ोमैटो पे भी अपने अपने रॉ चिकन मटन की शॉप को रजिस्टर कर सकते हैं, लेकिन स्विगी और ज़ोमैटो पे आपकी कमीशन कटेगी तीस परसेंट। तो अगर आपको मार्जिन होता है तो आप उसको साथ में इनरोल करवाइए, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। बाकी एक आप Chicken shop देख लीजिए जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं, ये फ्रेंचाइजी मॉडल है Chicken shop का। ऐसी ही हमारे ऐसी आप अपनी Chicken shop खोल सकते हैं, जो अभी हमने कैलकुलेट किया है सारा ऐसा ही कैलकुलेट किया है। ये चिकन मटन शॉप है, मुंबई की है, प्रॉपर हाइजीनिक है। इन्होंने दो बंदों का स्टाफ रख रखा है। इनके यहाँ मटन, चिकन, मसाले वगैरह हर चीज़ है। इवन मैरिनेटेड प्रोडक्ट्स जो होते हैं, जैसे आपने चिकन लिया, चिकन आपका एक सौ दस रुपये किलो आ रहा है, आपने उसे कट किया, कट करने के बाद में एक सौ बीस रुपये किलो आपको घर में बढ़ा, आप उसे मैरिनेट करके सेल आउट करते हैं तो आपको वो और प्रॉफिट दे के जाएगा। मैरिनेट किया हुआ चिकन आपका कहते हैं बिकता है तीन सौ से साढ़े तीन सौ रुपये आधा किलो। तो उसके अंदर आपका मैरिनेशन का मसाला गया और फ्रिज में रख, फ्रिज में जितनी रख के आपने ठंडा किया वो गया, दैट्स इट. और उसको आपको उसका डबल रेट मिला, डबल या ट्रिपल रेट भी ले सकते हैं। कस्टमर फटाफट आता है, उसे मैरिनेट किया हुआ चाहिए होता है कि घर जाके फटाफट बनाना है, उसे कोई मैरिनेट करने के लिए टाइम नहीं चाहिए होता। तो आप मैरिनेट किए हुए सामान आप और ज़्यादा रेट में बेच सकते हैं। आप उसमें अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप के चिकन जो है मैरिनेट कर सकते हैं, बारबेक्यू, कोरमा, पेरी पेरी, ऐसे डिफरेंट टाइप के वो कर सकते हैं। उसमें मार्जिन जो है आपको ज़्यादा मिल जाता है। ये बॉम्बे की शॉप है, आप देख लीजिए एक बारी, वीडियो में आ रही हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड subscribe ज़रूर करना।